Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का चैप्टर नंबर फाइव, है ना, drugs acting on cardiovascular system, जिसके अंदर आज हम लोग पढ़ने वाले हैं antihypertensive ड्रग। ठीक है, pharmacology में मैं बता दूं, मैं अब जो चैप्टर चलेंगे बहुत ही देखने में टफ लगते हैं, लेकिन इसमें लर्न करने वाला ज्यादा और बहुत ही बेसिक सिंपल सिंपल सी चीजें हैं। और जिस बच्चे ने फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री और फार्माकोथेरेपेटिक्स पढ़ ली है तो अब ये टॉपिक बहुत आसान लगेगा। ठीक है, मैं कुछ बात यहां पहले करना चाहूंगा, कुछ बच्चों को डाउट है। सेकेंड ईयर का एग्जाम नए पैटर्न के अकॉर्डिंग अब इस बार पहली बार होगा, तो बच्चों को बड़ा कंफ्यूजन है। कुछ बुक्स वगैरह में दे रखा है, शायद कहीं पे कहीं पे कुछ लोगों के टीचर्स भी करा रहे हैं। क्वेश्चंस को लेके बड़ा कंफ्यूजन है। क्वेश्चन का क्या मतलब है मैं बताता हूं। ठीक है, जैसे कि क्वेश्चन से क्या मतलब है, हमारे पास हेडिंग क्या है, antihypertensive drugs. ठीक है, इसके बारे में हमें क्या-क्या चीजें पढ़नी है, अपना सिलेबस के अकॉर्डिंग चले जाओ, मैं वही पढ़ाता हूं। ठीक है ना, सिलेबस के अकॉर्डिंग चले जाओ तो यहां पे सिलेबस में साफ-साफ लिखा है कि आपको इसकी क्या पढ़नी है, definition देखनी है। ठीक है भैया, देख ली हमने definition. फिर कह रहा है हमको इसका classification देखना है। ठीक है भाई, classification, यहां तक कोई दिक्कत नहीं आती है। ठीक है, फिर कहता है dose. अब dose तो जाहिर सी बात है सिंगल सिंगल ड्रग की अलग-अलग याद करनी है, ओके। फिर यहां पर आते हैं इंडिकेशंस। अब यहां थोड़ा सा बच्चों को कंफ्यूजन शुरू होता है, indication और एक दो तीन चार पांच contraindication, कोई चीज मिस हो गई हमें लग रहा है। ठीक है, एक और चीज है pharmacological action जो मिस हो गई थी, pharmacological action, ठीक है ना। और dose है, indication है, then contraindication है। समझ ले बात को, सवाल क्या है, क्योंकि बच्चे लोग अब इसको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गई है बच्चों को। अब जैसे बच्चे आगे बढ़ते जा रहे हैं सवाल नए क्रिएट होते जाते हैं। अब बच्चों को यहां पे ये दिक्कत है, चलो एंटी हाइपरटेंसिव का definition सेम रहने वाली है, कर ली हमने, classification कर लिया। अब pharmacological action, ठीक है, क्वेश्चन कैसा आएगा, क्या रहेगा। pharmacological action हमें ड्रग वाइज, ड्रग वाइज मतलब एक एक ड्रग की याद करें या क्या करें। बुक्स में pharmacological action अलग-अलग उसकी दे रखे हैं ड्रग्स की, indication अलग-अलग दवाओं के दे रखे हैं और contraindication भी अलग-अलग दवाओं के दे रखे हैं। जैसे कि मैं एग्जांपल के तौर पर बताऊं, जैसे कि यहां पर अगर मैं classification कर दें हम लोग यहां पर, ठीक है, बात को समझना, पढ़ा नहीं रहा मैं अभी। जैसे यहां पर क्या तमाम सारी ड्रग्स हैं, ठीक है, हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड, क्लोरथैलिडोन, फ्यूरोसेमाइड, स्पाइरोनोलैक्टोन, तमाम ड्रग्स हैं यहां पर।
ठीक है, अब एक एक ड्रग्स का अलग अलग pharmacological action, अलग अलग indication, इसके अलग याद करो, उसके अलग याद करो। कहीं कहीं पर बच्चे कुछ बुक्स में ऐसा दे रखा है, बच्चों के समय पास आए थे तो बुक्स कौन सी बुक्स है मुझे नहीं पता, बट हाँ बच्चे लोग कह रहे हैं कि सर बुक्स में दे रखा है, तो मैं इसलिए मैंने कहा क्वेश्चन को मैं अच्छे से क्लियर कर दूँ कि अलग अलग आ गया बुक में तो ऐसा दे रखा है, तो यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट हो रही है। तो बेटा मैं यहाँ पे सिर्फ एक बात कहना चाहूंगा, अगर तुम लोगों को याद हो लास्ट ईयर है ना, फर्स्ट ईयर पढ़ के आ गए हो ना सेकेंड ईयर में, ठीक है, तो फर्स्ट ईयर में क्या हुआ था अगर तुम लोगों को याद हो, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री पढ़ी होगी तुमने, भाई ड्रग्स वहीं पर ही थे। जरा मेरे को ये बताओ फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में ड्रग वाइज क्वेश्चन कितने थे, उठाकर देख लेना। क्या वहां पर ड्रग वाइज क्वेश्चन था? क्या वहां पर ड्रग वाइज क्वेश्चन था? ठीक है, ड्रग वाइज है ना, वहां पे भी क्या था, हाँ ड्रग वाइज क्वेश्चन केवल कौन सा रहा होगा कि इस ड्रग का आईयूपीएसी बता दो, वो तो था ही अपना क्वेश्चन, वो तो अपने कोर्स में था सिलेबस में। ठीक है, तो ड्रग वाइज वाली बात यहां पर आके फंस जाती है, बच्चे थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर ड्रग वाइज तो कितना याद करोगे, कुछ छोड़ोगे आगे बी फार्मा के लिए भी। ठीक है, सबका याद करना पॉसिबल नहीं है। अब उस, अभी भी कह रहे हैं सर कुछ आ गया, वैसा आ गया, देखो पहली बात तो क्वेश्चन नहीं आएगा। क्वेश्चन हमेशा हमने देखा, अभी मैंने पेपर भी डिस्कस किया है, क्वेश्चन डायरेक्ट क्या आएगा, लास्ट ईयर का पेपर उठाएं तो क्वेश्चन डायरेक्ट क्या आना चाहिए, write down the pharmacological action of antihypertensive drugs. जो लास्ट ईयर के पैटर्न आए हैं उसके अकॉर्डिंग डायरेक्ट हमारे पास जो हेडिंग्स हैं उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चंस आ रहे हैं। बात क्लियर है? ठीक है, मैंने डिस्कस भी कर रखा है, चाहो तो फर्स्ट ईयर पेपर देखना जिन लोगों ने नहीं देखे हैं, ठीक है, डाल देना pharmaceutical chemistry previous year paper mind nurture, है ना, pharmaceutical chemistry previous year paper mind nurture, इस तरह डालोगे तो वो डिस्कशन मैंने वहां कर रखा है, मैंने बता रखा है वहां पे। क्वेश्चन क्या आएगा, write down the doses of antihypertensive drug, write down the indications of antihypertensive drug. ठीक है, निन्यानवे परसेंट, हम मैं कह रहे हैं निन्यानवे परसेंट, मैं क्या कह रहा हूं निन्यानवे परसेंट क्वेश्चन पिछली बार के अकॉर्डिंग देखें तो क्वेश्चन ऐसा ही आएगा, क्लियर हो जाएगा फाइनल एग्जाम में। अभी सर वन परसेंट, वन परसेंट की बात बताता हूं मैं, लेट वन परसेंट का हम चांस लेके चलते हैं। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर वन परसेंट में ऐसा आ गया कि ड्रग वाइज आएगा, चलो ड्रग वाइज ले लेते हैं। क्वेश्चन आ गया सपोज कि भाई फिरोसमाइड, अब फिरोसमाइड में ड्रग वाइज इसलिए नहीं आएगा, अच्छा हाँ क्वेश्चन ये आ सकता है फिरोसमाइड का कार्डियोवास्कुलर, क्योंकि फिरोसमाइड हमारा क्या है, डाययूरेटिक भी है, कार्डियोवास्कुलर में भी हम लोग उसको ले रहे हैं करके, तो फिरोसमाइड का कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा, है ना। थायजाइड्स हैं या ये है जो हाई सीलिंग वाले हैं जो हम लोगों ने डायूरेटिक्स में पढ़ रखे हैं, यहाँ डाययूरेटिक भी है। अब चलो मान लेते हैं फ्यूरोसेमाइड आ गया या स्पाइरोनोलैक्टोन आ गया या लोसार्टन आ गया। तो यहाँ पे बच्चों एक उम्मीद तुमसे ये करी जाती है कि जब तुमको classification याद होगा तो तुमको पता होगा अच्छा लोसार्टन, लोसार्टन तो हमारा भैया एंटी हाइपरटेंसिव क्या है, antihypertensive drug है। तो ड्रग वाइज आ गया। अब वो कहेगा लोसार्टन के, भाई लोसार्टन का classification तो हो नहीं सकता, वो तो ड्रग है। definition बोलोगे तो लोसार्टन क्या लिख दोगे, it is a anti hypertensive drug लिख दोगे। pharmacological action अगर आ गया तो अब तुम जिन बच्चों ने जर्नल याद कर रखा है एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग के बारे में, वो लोसार्टन में उसकी जर्नल ही लिखें। dose तो लोसार्टन की याद होनी चाहिए, नहीं याद है तो फिर तो कुछ लिखना तो है ही, कुछ ना कुछ छोड़ना नहीं है, ठीक है ना। indication जो एंटी है क्या ये antihypertensive ड्रग, तो सबसे बड़ा indication क्या हो गया, हाई बीपी, यानी कि जितने भी हार्ट वाले पार्ट है वो लिख सकते हो, या एक जो जर्नल इसके याद करके गए हो वही उसमें लिख दो, ठीक है। जितनी ड्रग्स आएंगी भैया सारी इसी की थोड़ी ना आ जाएंगी, अलग मान लो तीन ड्रग्स आएंगी तो तीनों की अलग अलग आएंगे ना, तो जनरल वाले जो इसके याद कर रहे हैं, contraindication जो इसके जनरल याद रखे वही लोसार्टन में लिखो। बात क्लियर होगी। जिन बच्चों को ये लगता है कि सर अगर एक एक ड्रग का आ गया तो भाई तुम इसका जर्नल याद करके जा रहे हो, जनरल indication जनरल contraindication हम लोग याद करके जा रहे हैं, वही मैं करवा भी रहा हूं, जनरल करवा रहा हूं मैं, वही लिखो उसके अंदर। बात समझ में आ गई तो बिल्कुल कंफ्यूज ना हो, ठीक है। प्रीवियस ईयर पेपर को देखते हुए मैं बिल्कुल सेम वैसी तैयारी करा रहा हूं और पेपर वैसा ही आएगा, ठीक है, निश्चिंत रहे क्योंकि हमारे सिलेबस में मेंशन कर दिया गया है। आ, मैं मौका लूंगा तो सेकंड बी फार्मा का सिलेबस भी एक बार ना सामने रख करके कंपेयर कराऊंगा, जिससे कि आपका कंफ्यूजन दूर हो जाए। भाई वहाँ सारी चीजें मेंशन होती है कि क्या क्या आपको उसके अंदर पढ़ना है। एक ड्रग को लेकर के ना उसके अंदर तमाम चीजें पढ़ने वाली होती हैं, साइड इफेक्ट, ठीक है, जैसे मान लो साइड, यहाँ कहीं पे हमारा साइड इफेक्ट लिखा है, नहीं लिखा है, साइड इफेक्ट्स भी होती हैं, उसके आफ्टर इफेक्ट्स भी आते हैं, लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स भी आते हैं, ठीक है, बहुत सारी चीजें होती है एक ड्रग को लेकर पढ़ने के लिए। लेकिन हमारे सिलेबस में स्पेसिफाई कर दिया गया है कि हमें यही तीन चार चीजें पढ़नी है। जनरल को d pharmacy सबसे डिप्लोमा लेवल पे है तो हमें एक जनरल बातें उसके बारे में पता होनी चाहिए। बात समझ में आ गई? तो बिल्कुल दिमाग से कंफ्यूजन निकाल दें कि हमको ड्रग वाइज, ड्रग वाइज जिसको करना है, मैं कह रहा हूं जनरल याद करो, ड्रग पता होनी चाहिए किस कैटेगरी में आ रही है, उसके अंदर लिख दो, वो खेल खत्म, टेंशन ना लो, परेशान ना हो बिल्कुल भी। बात समझ में आ गई? और जिसको भाई लगता है कि नहीं हम तो करेंगे, हम कर सकते हैं, तो मोस्ट वेलकम है। जो बच्चे कर सकते हैं उनको मैं कभी नहीं रोकता, उनको मैं हमेशा कहता आया हूं, जो लोग कर सकते हैं और आगे पढ़ाई करेंगे जाकर के बी फार्मा एम फार्मा की, वो लोग करें बेटा, वो लोग ना रुकें। जो बच्चे केवल है कि बस पास होना है हमें, किस तरीके से पास हो जाए और हमारा काम हो जाएगा, वो बच्चे बिल्कुल जैसा पढ़ा रहा हूं वैसा ही पढ़ते हुए चले। बात क्लियर हो गई है? ओके, स्टार्ट करें अब एंटी हाइपरटेंसिव। देखो अब एंटी हाइपरटेंसिव हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है, और स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है यार। यहां पे मैंने एक चीज बड़ी अच्छी मेंशन करी है, हाइपरटेंशन। यहां पे हम लोग डिटेल अब डिस्कस नहीं करेंगे हार्ट को लेकर के, हाइपरटेंशन कैसे कैसे होते हैं, क्या क्या होता है हाइपरटेंशन वगैरह वगैरह, definition जरूर देख लेंगे। मैंने एक चीज यहां पे लिख दी है, मस्ट रिवाइज कार्डियोवास्कुलर सिस्टम।
ऑफ फार्माकोथेरेपेटिक्स, वहां पे मैंने चीजें डिटेल में कर रखी हैं, ठीक है। Chapter two A for better understanding, plus साथ साथ में कार्डियोवास्कुलर सिस्टम तुम लोग फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री जो, जो तुम लोगों ने किसमें पढ़ रखा है, फर्स्ट ईयर में पढ़ रखा है, किसमें पढ़ रखा है, फर्स्ट ईयर में, वहां पे जो डिटेलिंग कर रखी होगी, जनरल बातें समझा रखी है, जनरल बातें, और जो यहां समझा रखी है फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में, जो बच्चा चाहता है कि हाँ हम आगे exit exam, क्योंकि फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री भी किसमें आएगी, exit exam में आएगी, ठीक है। फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में जो जो ड्रग्स थे तुम्हारे फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में, मार्क माय वर्ड्स, जो जो वर्ड्स और जो जो ड्रग्स दे रखे हैं कार्डियोवास्कुलर एंटी हाइपरटेंसिव के अंदर, उन उन ड्रग्स को यहां पे टिक कर लोगे कि अच्छा ये ड्रग फर्स्ट ईयर में था, ये ड्रग फर्स्ट ईयर में था, ये ड्रग फर्स्ट ईयर में था। बात समझ में आ रही है? उन उन ड्रग्स को यहां पे क्या कर लो, टिक कर लो, और उनको तो पक्का पढ़ो, they are very very important. बात समझ में आई? क्लियर है? ठीक है ना? तो ये बात नहीं समझ में आई कि नहीं आई? ठीक है, जैसे कि फर्स्ट ईयर में antihypertensive drugs जो दे रखे हैं उनमें कौन कौन से ड्रग मेंशन है, उनको तो यहां पक्के से टिक मार लो, उनको पक्का पढ़ना है, very important they are. Clear? Okay, अब स्टार्ट करते हैं। देखो एंटी हाइपरटेंसिव फर्स्ट ईयर में पढ़ रखा है, तो definition वेरी सिंपल, क्या लिखोगे? These are drug use to lower BP in hypertension. जब हाइपरटेंशन होता है तब हम इनको लो करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। हाइपरटेंशन एचटी क्या होता है? जब very common disorder, very common disorder है। लगभग जो लोग यहाँ पर मेरे से वार्तालाप कर रहे हैं, जो लोग थर्टी, थर्टी फाइव क्रॉस कर चुके हैं, बीपी की समस्या खड़ी हो चुकी होगी उनके अंदर, नॉर्मल है। जब बाहर का खाना पीना ज्यादा कर रहे होंगे, जो लोग मार्केटिंग सेक्टर से जुड़े हुए हैं, घर का खाना प्रॉपर नहीं खा पाते हैं, बीपी की समस्या उनके अंदर आ चुकी होगी। Particularly past middle age, past middle age, अगर मिडल एज मान लें, अगर हम लोग आज की डेट में एक सत्तर साल की उम्र मान लें आदमी की, तो पैंतीस है ना, पैंतीस क्या होगी, मिडल एज हो गई, ठीक है। वैसे साठ मानी जाती है आजकल, मिडल एज तीस के बाद मिडल ही माना जाता है, ठीक है। तो पास्ट मिडल, जैसे मिडल एज को क्रॉस करोगे बीपी की समस्या शुरू हो जाती है, अगर आपका खान पान दिनचर्या सही नहीं है तो। It is not a disease, ये भी कोई बीमारी नहीं है इन इटसेल्फ, खुद में कोई बीमारी नहीं है, but is an important risk factor. ये एक रिस्क फैक्टर है, एक दिक्कत है किसके लिए? कार्डियोवास्कुलर मॉर्टेलिटी, हमारे हार्ट के मरने के लिए। मॉर्टेलिटी मतलब कार्डियोवास्कुलर की मॉर्टेलिटी, हार्ट क्यों डेड हो जाते हैं इस बीपी की वजह से। एंड मॉर्बिडिटी, और हार्ट की बीमारियों के लिए। मॉर्बिडिटी क्या होती है? बीमारियां, हार्ट के मरने के लिए, डेड होने के लिए और उसकी बीमारियों के लिए। तो बीपी आप मेंटेन रखें अपना, अच्छा खाएं पिए, ठीक है। बीपी की समस्या है तो आने वाले समय में आपको हार्ट प्रॉब्लम होना स्वाभाविक है, ठीक है। तो बीपी खुद कोई बीमारी नहीं है, बीपी की वजह से दिल की समस्याएं हैं, ठीक है, ओके। अब classification देखो बच्चों, मैं हमेशा जैसे बताता हूं मैं कि तरीके ही बताता हूँ, जैसे मैं यहीं पे बता दूं कोई एक तरीका अभी तुम लोगों को। तरीका क्या, यही तरीका ही है, इसको सिंपल कैसे करोगे, ठीक है ना। classification किसी किसी को लगता है कि ये बहुत बड़ा हो गया, जो पूरा डिटेल में कर सकते हैं बहुत अच्छी बात है। जो लोग डिटेल में नहीं जाते तो डिटेल में करने का फायदा क्या मिलता है, जैसे डायरेक्ट रेनिन इनहिबिटर। अब रेनिन बेटा, रेनिन पता है ना क्या होता है, रेनिन रास, रेनिन एंजियोटेंसिन जो वाला जो पूरा सिस्टम था। Alpha adrenergic blocker, alpha adrenergic पढ़ा था हम लोगों ने, याद करो अल्फा एड्रेनर्जिक पढ़ा था हम लोगों ने, ठीक है ना, ठीक है। सेंट्रल सिंपैथोलाइटिक पढ़ रखा, अच्छा सिंपैथोलाइटिक, अगर तुमको अगर ये टर्म सब क्लियर नहीं है तो दिक्कत आएगी अब, ठीक है। बीटा एड्रेनर्जिक ब्लॉकर, अच्छा बीटा भी हम जानते हैं एड्रेनर्जिक, ठीक है। एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट, ये एक बार हो सकता है नहीं जानते होंगे। हाई सीलिंग डायूरेटिक्स के अंदर हम लोगों ने इसको पढ़ा है, हाई सीलिंग वाला। थायजाइड एक बार को नहीं पढ़ा होगा। एसी इनहिबिटर, तो ये अभी कुछ एक दो चीजें जो बता दूंगा मैं। बाद बाकी क्या है चीजें, एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर, ये कुछ चीजें जो बीपी वाली समस्याएं होती हैं, ठीक है। ये शायद मेरे को उम्मीद है शायद कहीं हम लोग पढ़ चुके हैं, नहीं पढ़ा तो यहाँ पे वापस रिपीट करूंगा तो शायद तुम लोगों को याद आ जाएगा। अब एड्रेनर्जिक, सिंपैथोलाइटिक, बीटा एड्रेनर्जिक, ये तो क्या हो गया, जैसे बीटा एड्रेनर्जिक बोलते हैं पुराना याद आना चाहिए, अच्छा बीटा एड्रेनर्जिक ये करता है, बीपी बढ़ाता है, ये सब चीजें याद आनी चाहिए हमारे को। अगर ये सब चीजें याद नहीं आती हैं तो classification याद करने में बहुत दिक्कत आएगी, फिर तो हर classification को रटोगे तुम लोग बैठ के। वो स्टार्टिंग में जो हमने पढ़ा ना न्यूरो ह्यूमरल ट्रांसमिशन और एड्रेनर्जिक वाले और पार्ट जो पढ़े थे हम लोगों ने, वो काफी ज्यादा आगे जाके इन्वॉल्व होते हैं। ये समझा रहा हूं आज के चैप्टर में, बार बार नहीं समझाऊंगा ये चीज में। तो मैं फिर कहूंगा इस चीज को कि क्वेश्चन मेरे पास जैसे जैसे आते रहते हैं, बच्चे कमेंट्स करते हैं, उसी के अकॉर्डिंग मैं क्वेश्चंस के आंसर यहां पे देने की कोशिश करता हूं। अब इसको सिंपल कैसे करना है, सिंपल के लिए कुछ नहीं करना, क्या कर लोगे इसको, देखो बताता हूं मैं। जिन लोगों को लगता है कि नहीं भाई हमें इतना बड़ा याद नहीं करना है, तो तीन कर लो, डायूरेटिक, रेनिन एंजियोटेंसिन और सिंपैथेटिक इनहिबिटर। तो क्या हो जाएगा ये, इसको सिंपल कर लोगे, antihypertensive drugs, तीन कैटेगरी तोड़ लोगे, ठीक है। कौन कौन से आ गए, diuretics, diuretics, then renin angiotensin system inhibitor, renin angiotensin system inhibitor, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, sympatho sympathetic inhibitor, sympathetic inhibitor. Classification ना कई तरीके से होती है। अब कोई रह गया क्या, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर और वैसोडायलेटर, ये दो और रह गए, यहां पे कर ले।
कैल्शियम चैनल ब्लॉकर और वैसोडायलेटर। वैसोडायलेटर सबको पता है, वैसोडायलेटर जो नसों को ऐसे फैला देगा तो बीपी थोड़ा सा कम हो जाएगा ना। पानी की धार होती है ना, पा-, पाइप को दबा दो तो बड़ी तेजी से पानी निकलता है, यानी कि प्रेशर बढ़ गया, खोल दो या पाइप का मुंह चौड़ा कर दो, पानी फिर बहुत धीमा धीमा गिरता है। तो वैसोडायलेटर जो हमारी वेसल्स को डायलेट कर दे, वैसोडायलेटर, खत्म कहानी, हो गया classification. अब यहां पर इसके तुम लोग एक एक एग्जाम्पल दे दो। यहां पर क्या कर दो इसके, ये देखो ये सबसे सिंपल तरीका होता है, है ना। हमारे स्टूडेंट हो mind nurture के, थोड़ा दिमाग से काम लेना है <laughs> ठीक है। हमारे छोरे किसी से कम है क्या, छोरे छोरियां दोनों। तो बात समझो, थोड़ा सा दिमाग का खेल खेलो बेटा। बिल्कुल ऐसा नहीं है कि बिल्कुल जो एकदम लकीर का फकीर बन गया। चीजों को आसान करने की कोशिश करो, लाइफ में हर एक चीज को आसान करना है। मुसीबत है, ये भी एक तरीके है, मुसीबत ही है, मेरे लिए मुसीबत है। क्यों, कैसे समझा दूं मैं मेरे बच्चों को कि उनको याद हो जाए ये। मेरे पढ़ाने का क्या फायदा, मेरा जो बच्चा पढ़ने वाला वो तो कुछ ना कुछ जुगाड़ कर ही लेगा। जो बच्चा कह रहा है अरे यार सर कुछ थोड़ी हेल्प कर दो, हेल्प कर दो, देखो हेल्प हो गई है, यही हेल्प है, ठीक है। अब ये तुम्हारा classification हो गया, यहाँ पे दो दो एग्जाम्पल हो गए, और एग्जाम्पल मैंने बताया वो वाले जरूर नोट कर लेना यहाँ से निकाल करके, जो तुम्हारे फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में। अब ये तुम्हें थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, यहाँ पर जो यहाँ बता रहा हूं वो सब में फॉलो करना आगे, ठीक है ना। अब मैं आगे बस पढ़ाते चला जाऊंगा, आगे मतलब आने वाले लेक्चर्स में। फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में जो जो दे रखे हैं तुम्हारे टॉपिक और यहाँ रिपीट हो रहे हैं, वही वाले ड्रग्स तो यहाँ पक्के से लिखो, यहाँ से छांट छांट के। बात समझ में आ गई कितना टफ था ये। अब लिख लो इसमें कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है ना, कैल्शियम का पता होना चाहिए, थोड़ा बहुत दिमाग में पता होना चाहिए, जिनको नहीं पता कैल्शियम चैनल क्या करते हैं, उसकी वजह से हार्ट क्या करता है हमारा पंपिंग एक्शन करता है, कैल्शियम के <coughs> अंदर आने से वैसोडायलेटर, नसें फैल जाती है तो बीपी कम हो जाता है। सिम्पैथोलाइटिक हो गया, रेनिन एंजियोटेंसिन को बता दूंगा। डायूरेटिक है ना, डायूरेटिक क्या होता है, जितना ज़्यादा यूरिन बॉडी से बाहर हो जाएगा ब्लड वॉल्यूम कम हो जाएगा, हार्ट के ऊपर प्रेशर कम पड़ेगा तो बीपी कम हो जाता है। तमाम चीज़ें मतलब इनके एक्शंस हैं ये, ठीक है। तो अब यहाँ पर एक एक लाइन में आ, तुमको लगता है कि नहीं सर हमको एक एक लाइन में इनके वही पता होना चाहिए कैसे काम करते हैं, तो यहाँ पर सिंपल क्या कर सकते हो तुम लोग, थोड़ा सा और क्यूरियोसिटी बता दूं मैं, जो मैं यहाँ मेंशन नहीं करता हूँ कि मोड ऑफ एक्शन अपने पे है नहीं, तो यहाँ सिंपल डाल सकते हो, गूगल के पास चले जाओगे, जैसे हेडिंग है ये हाउ डायूरेटिक्स लोअर बीपी, एक सिंपल सा ऐसा डाल सकते हो, ठीक है ना। मोड ऑफ एक्शन हम देखेंगे जब अगर सिलेबस खत्म हो जाएगा तो एक बारी, क्योंकि सबका अलग से मोड ऑफ एक्शन लेंगे ना तो बड़ा ही बहुत टेढ़ा काम हो जाएगा, तो हम लोग यहाँ पर अभी अपने कोर्स में भी नहीं है, बहुत लेंदी हो जाएंगे ये लेक्चर्स, तो हमको अभी पढ़ना नहीं है। तो डाययूरेटिक का सिंपल समझ लो, टॉयलेट निकल जाती है तो ब्लड का वॉल्यूम कम हो जाता है ना। तो इस तरीके से एक एक लाइन में इस तरीके से बस क्या कर सकते हो, इसको लिख करके पढ़ करके गूगल से एक लाइन में लिख दो केवल, अच्छा याद रहेगा, अच्छा डाययूरेटिक ये काम करते हैं, ये काम करते हैं, लिखना नहीं है हमें एग्जाम में, पूछेगा भी नहीं।
ठीक है ना। तो बहुत ज्यादा किसी को क्यूरियोसिटी कि यार ये ऐसा कैसे हो गया, होता कैसे है, तो वो जा सकता है केवल एक लाइन में, एक या दो लाइन में समझ करके अपना, अपनी क्यूरियोसिटी को बुझाने के लिए, बस। अदरवाइज एक एक एग्जांपल दे करके इतना याद कर लोगे, खेल खत्म हो जाएगा। समझते भी जाना थोड़ा थोड़ा, ठीक है ना। अब ये रेनिन एंजियोटेंसिन सिस्टम क्या होता है, इसको भी देख लेते हैं हम लोग। बात समझ में आ गई, ठीक है ना। अब अंदर तुम्हारे पास जैसे मैंने बताया लोसार्टन है, अब मान लो बोल देगा निफिडिपिन, क्या बोल देगा, निफिडिपिन। निफिडिपिन के बारे में मान लो शॉर्ट नोट आ गया, write a short note on nifedipine, drug wise की बात कर लें, जैसे मैं स्टार्टिंग में डिस्कस कर रहा था। तो निफिडिपिन क्या है, antihypertensive ड्रग है, ठीक है ना। अब बस antihypertensive drugs, उसकी फिर definition, उसका classification, शॉर्ट नोट लिखना है निफिडिपिन के ऊपर। तो ड्रग कौन सा, एंटी हाइपरटेंसिव, उसका definition, classification, biological action, dose, indication, contraindication लिख दोगे, हो गया 5 नंबर है निफिडिपिन के ऊपर क्वेश्चन, 5 नंबर का क्वेश्चन बन गया, ठीक है ना। थोड़ा सा दिमाग से काम लेना है, ओके। अच्छा, अब ये याद तो मैंने कहा जैसे तुमको ही करना है, जैसे कि आर्ट्रियोलर डायलेटर, आर्ट्रियो वीनो डायलेटर, यानी कि आर्ट्रिया और वीनस वीन्स दोनों डायलेट होंगी, इसमें केवल आर्ट्रिया डायलेट होती हैं, ठीक है। डाईहाइड्रोपायरिडीन्स, ये ड्रग की कैटेगरी के हिसाब से हो गया, कौन सा केमिकल पाया जाता है। बेंजोथायाजेपिन्स, ठीक है, ये भी किसके हिसाब से हो गया, केमिकल classification हो गया कि केमिकल के नाम के हिसाब से। फिनाइल अल्काइल माइन, ये भी किसके नाम से हो गया, उसके अंदर कौन सा केमिकल पाया जाता है, ठीक है। ये classification हम देख सकते हैं कि क्या इफेक्ट आ रहा है उसके अकॉर्डिंग, आ, आ, ये क्या इफेक्ट आ रहा है और में कौन से केमिकल्स पाए जाते हैं। तो बस यही है, क्या इफेक्ट है ऊपर और उनके अंदर कौन, अच्छा ये अलग अलग नाम हो गए कि कहाँ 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 पर एक्ट कर रहे हैं उसके हिसाब से इनको दे रखा है। तो जरूरी नहीं है कहाँ कहाँ पे एक्ट कर रहे हैं वो याद करो, और कर सकते हो तो अच्छी बात है, वरना यार तरीका अपनाओ पर्याप्त है। क्लियर है बातें, classification हो गया अपने पास। नेक्स्ट pharmacological action. तो देखो मैंने यहाँ पर अब क्योंकि सारे अलग अलग ड्रग्स हैं तो कहीं ना कहीं मैंने यहाँ पर क्योंकि अब यहाँ जरूरत पड़ गई है। स्टार्टिंग के जो कुछ चैप्टर्स थे वहां पर क्या था, जनरल बात, जनरल चीजें थी, लेकिन यहाँ पर हमारे पास कैटेगरी ही अलग अलग है सारी, तो सबके मैंने अलग अलग लेने की कोशिश करी है कि जरूरी था यहाँ पर। तो देखो यहाँ पर क्या है pharmacological action. डायूरेटिक्स, हमको पता है डायूरेटिक्स क्या होते हैं ना। The diuretic reduces plasma and extracellular blood volume by 5 से 15% and this decreases cardiac output, ठीक है ना। प्लाज्मा, अब प्लाज्मा कैसे रिड्यूस कर दिया इसने, reduces plasma and extracellular fluid. Diuretics, urine को पास कराएंगे तो जितना फ्लूइड है बॉडी से थोड़ा सा कम हो जाता है, 5 से 15%, और इस तरीके से कार्डियक आउटपुट, जब वॉल्यूम ही कम हो गया तो कार्डियक आउटपुट कम हो जाएगा। Aldosterone antagonist prevent the K plus loss and increase the antihypertensive action. अब ये बात तुम लोगों को थोड़ी सी यहां पर क्या एक्शन बेस्ड होगी चीजें, ठीक है, क्योंकि यहां पर देखा जाए तो इसका और कोई वैसा यूज नहीं है। अब एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट, अब एल्डोस्टेरोन को हम थोड़ा यहां समझेंगे। ये है रेनिन एंजियोटेंसिन सिस्टम इनहिबिटर, एक्चुअली इसी के अंदर कैटेगरी आ जानी चाहिए, ठीक है, समझ लें पहले। Renin angiotensin aldosterone system, रास, पढ़ा होगा ये, याद भी होगा, ठीक है ना। थोड़ा सा बता दूं मैं, यहां पर कोई जरूरत पड़ जाती है इसकी कई बार। होता क्या है, ड्रॉप इन ब्लड प्रेशर, जब बीपी में कमी आती है, ठीक है, ड्रॉप इन फ्लूइड वॉल्यूम, यानी कि बॉडी के अंदर फ्लूइड की कमी आई, बीपी में कमी आई, तो जो किडनी होती है क्या रिलीज करती है, रेनिन रिलीज फ्रॉम किडनी। और लीवर से क्या रिलीज होता है, एंजियोटेंसिन। एंजियोटेंसिन के ऊपर रेनिन काम करेगा और ये रेनिन इस एंजियोटेंसिन को एंजियोटेंसिन वन में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। कह रहा है renin acts on angiotensin to form angiotensin one. अब जो एंजियोटेंसिन वन है इसके ऊपर एसीई है ना, ये भी अपनी हेडिंग थी, एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम, ठीक है, एसीई इनहिबिटर। बात समझ में आ रही है? तो angiotensin converting enzyme release from lungs, lungs से ये रिलीज होते हैं, ये एंजियोटेंसिन वन को एंजियोटेंसिन टू में कन्वर्ट कर देते हैं। बात समझ में आती जा रही है, ठीक है। ये प्रोसेस पूरी इंपॉर्टेंट है, इसीलिए समझाना होगा उसको यहां पर। अब जो एंजियोटेंसिन टू, ठीक है, ये अपना क्लास इलेवेंथ में भी था, ठीक है। AC act on angiotensin one to form angiotensin two, ठीक है, एंजियोटेंसिन से एंजियोटेंसिन टू आ गया। अब एंजियोटेंसिन टू कहां एक्ट करती है, एड्रिनल ग्लैंड्स पे। Angiotensin two act on the adrenal glands to stimulate release of aldosterone. Angiotensin two adrenal gland पे काम करती है, साथ साथ में angiotensin two also act directly on blood vessels stimulating vasoconstriction, यानी कि उसको पतला करेगी। और हमको पता है जैसे पाइप का मुंह पतला होगा तो इसके अंदर ब्लड बड़ी तेजी से फ्लो करेगा, बीपी बढ़ जाएगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये जो सिस्टम है कहीं ना कहीं बीपी को बढ़ा रहा है, ठीक है। एक तो इसने डायरेक्ट क्या कर दिया, वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन कर दिया, तो हमारे पास क्या हुआ, बीपी बढ़ रहा है। और एल्डोस्टेरोन क्या करता है, aldosterone act on the kidney to stimulate the reabsorption of NaCl and water. जो एल्डोस्टेरोन है वो किडनी से नमक और पानी, सॉल्ट एन सोडियम प्लस को वापस खींचेगा, एब्जॉर्ब कराएगा, ठीक है, जो हम लोगों ने पढ़ रखा है, ठीक है, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में समझ रखा है हम लोगों ने किस तरह से किडनी काम करती है, ह्यूमन एनाटॉमी भी समझा हुआ है। तो वहां पे वापस से क्या है, पानी को रिटेन कर लेता है, बॉडी के अंदर रखता है, इससे क्या होगा, ब्लड वॉल्यूम बढ़ेगा तो बीपी बढ़ेगा। तो अल्टीमेटली मैं इस पूरे सिस्टम में कहीं पे भी चीजों को रोक दूं, जैसे कि अपने पास एक ड्रग ये है एसी इनहिबिटर, ठीक है ना, renin inhibitor, angiotensin receptor blocker, तो ये सारे यहीं पर ही काम कर रहे हैं ये, ठीक है। एक कौन सा इनहिबिटर था, इसको, इसको रोक देगा, एक रेनिन इसको रोक देगा, एक रिसेप्टर जो एंजियोटेंसिन के ऊपर रिसीव करता है उस रिसेप्टर को ही ब्लॉक कर देगा। मतलब इस सिस्टम में हमें कहीं ना कहीं चीजों को रोकना है, तो ऑटोमेटिक हमारा कॉन्स्ट्रिक्शन नहीं होगा। और ये, ये दो काम अगर नहीं होते हैं, एक ये वाला काम ना हो और एक ये वाला काम ना हो, तो ऑटोमेटिक बीपी मेरा क्या हो जाता है, लो हो जाता है। ये सिस्टम थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इसको मैंने यहाँ डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। तो कौन रेनिन रिलीज करता है, कौन ये रिलीज कर रहा है, क्या सिस्टम चल रहा है, बस यही है यहाँ पे सारी कहानी। तो एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट, जो इसका एंटागोनिस्ट है, prevent K plus loss and increase the anti hyper, K plus के लॉस को रोक देता है, प्रिवेंट करता है, यानी कि सोडियम प्लस को बाहर निकालेगा। एल्डोस्टेरोन की वजह से क्या सोडियम अंदर हो रहा है, के प्लस बाहर जा रहा है, यहाँ उल्टा हो जाएगा, के प्लस बाहर जाएगा और एब्जॉर्ब होगा और सोडियम बाहर निकल जाएगा। सोडियम का निकलना जरूरी होता है बीपी के लिए, हमको पता है ना, नमक खाने के लिए मना करते हैं, ठीक है। ये हमारे पास रास कहलाता है, renin angiotensin aldosterone system. Renin, renin angiotensin aldosterone, ये तीनों मिलकर के बीपी को कंट्रोल करते हैं। Okay, now sympathetic inhibitor, revise it and learn it, मैंने लिख दिया है कि भाई सिंपैथेटिक क्या काम करते हैं। देखो मैं यहां पर ये बात इसलिए बोल रहा हूं, मैं यहां लिख सकता हूं चीजों को, लेकिन फिर ना मजा नहीं आएगा। तुम लोगों का रिवीजन करना जरूरी है, जो मैं हमेशा फोकस करता हूं। मैं, मेरे को कितना टाइम लगता है बाकी चीज, लेकिन ये भी लिख सकता था, ठीक है। लेकिन अब सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम वाली कहानी को जाके देखो जरा एक बारी, उसको समझो तो चीजें और अच्छे से तुमको समझ में आएंगी। तो सिंपैथेटिक इनहिबिटर्स वाली कहानी यहां पर तुम लोग ऐड कर सकते हो pharmacological action में, ठीक है। <coughs> तो revise it and learn it, और उसको यहां पे लिखना है तुमको। देन कैल्शियम चैनल ब्लॉकर की बात कर लें तो calcium channel blockers are another class first line antihypertensive drug. First line, first line का मतलब होता है डॉक्टर सबसे ज्यादा प्रेफरेंस इसी को करते हैं, ठीक है। कैसे काम करते हैं? Work by preventing calcium from entering the cells. जो हार्ट की सेल्स होती है उसमें कैल्शियम को अंदर घुसने से रोक देता है। Of the heart and arteries, calcium causes the heart and arteries to squeeze. Calcium की वजह से ना बड़ी तेजी से ये कॉन्ट्रैक्ट करता है, स्क्वीज करेंगे। अब ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेगा, बड़ी तेजी से जब स्क्वीज करेगा तो पंपिंग बड़ी फास्ट होती है, उस पंपिंग को रोक दिया जाएगा। जब कैल्शियम ही एंटर नहीं करेगा, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है, तो स्क्वीजिंग नहीं हो पाएगी और पंपिंग बहुत फास्ट नहीं हो पाएगी, यानी कि बीपी हमारा नहीं बढ़ेगा, ठीक है। More strongly by blocking calcium, calcium channel blockers allow blood vessels to relax and open. तो यहां पर देखो ऊपर थोड़ा सा फंक्शन मैंने इसलिए बता दिया, वरना थोड़ा रटने जैसा होता। डायरेक्ट लिख सकते हो pharmacological action क्या है कैल्शियम चैनल ब्लॉकर का, they allow blood vessels to relax and open. Calcium channel blockers क्या करते हैं, allow blood vessel to relax, की वो रिलैक्स रहें और खुले रहें वो, ठीक है। नाउ वैसोडायलेटर, वही सेम कहानी आ गई। यहाँ ब्लड वेसल्स हमारी क्या होंगी, बीपी बढ़ा हुआ है, ब्लड वेसल्स अगर इतनी थी तो थोड़ी सी बड़ी हो जाएंगी, फैल जाएंगी, जिससे क्या है उसका तो प्रेशर कम हो जाएगा, ठीक है। वैसोडायलेटर आर मेडिकेशंस दैट ओपन या डायलेट करती हैं ब्लड वेसल्स को। ब्लड वेसल्स को ओपन करना या डायलेट करना एक ही बात है। They affect the muscles in the walls of the artery. जो आर्टरीज की वॉल्स, वॉल्स ऑफ आर्टरीज होती है, वहां पे जो मसल्स होती है उनको अफेक्ट करती हैं वीन्स को, preventing the muscles from tightening and the walls from narrowing, ठीक है। उसको टाइट होने से और पतला होने से रोकते हैं। As a result blood flow more, more easily through the vessels, the heart does not have to pump as hard है, दस रिड्यूसिंग ब्लड प्रेशर। दोबारा पढ़ लें इसको, ठीक है, कंफ्यूजन हो गई। They affect the muscles in the walls of artery.
आर्टरीज की दीवार कहां एक्ट करती है जाकर के, जो हमारी ब्लड वेसल्स हैं, आर्टरीज हैं, उनकी मसल्स पे एक्ट करती हैं और वीन्स की मसल्स पे एक्ट करती है ना। जो हमारी ये आर्टरीज हैं, इसके अंदर भाई ब्लड चल रहा है, तो इसकी जो दीवार है, इसकी दीवार पे असर करती हैं, preventing the muscles from tightening and the walls from narrowing. इसकी मसल्स पे काम करने की वजह से ये पतला नहीं होता है और टाइट नहीं होगा, तो ये लूज बना रहेगा, मतलब ये आगे जाके इसका मुंह इतना बड़ा हो जाएगा, मुंह बड़ा रहेगा तो ब्लड प्रेशर यहां पर कम हो जाएगा, ठीक है। And, uh, tightening and the wall from the narrowing, as a result blood flow more easily. अब आराम आराम से ब्लड बहेगा इसके अंदर through the vessels, the heart does not have to pump as hard, thus reducing the blood pressure. अब मान लो ये पतला होता तो पीछे मान लो हमारा क्या है, ये हार्ट है, तो पतले वाले में हार्ट को बहुत तेजी से पंप करना है, है ना, पतले पाइप में बड़ा तेजी से करना है ताकि प्रेशर बना रहे, और ये लूज हो गया तो अब ये पंप, हार्ट जो है आराम से पंप करेगा, तो अल्टीमेटली हार्ट के ऊपर अफेक्ट आता है ना। इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में पढ़ा था, जो इसका definition था कि बीपी खुद में बीमारी नहीं है, ये हार्ट को अफेक्ट करता है। ये किसको अफेक्ट करता है? हार्ट को, ठीक है ना। तो यहां पर क्या है, अब यहां पर जरूरत थी तो हमने सबका अलग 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 यहां पर देखा कि कौन क्या काम कर रहा है। <coughs> इसके बाद फिर कुछ रह ही नहीं जाता खास, ठीक है। तो यहां पर तुमको क्या है, ये थोड़ा जो इंपॉर्टेंट था, अब ये मोड ऑफ एक्शन नहीं, यहां पर किस तरह से बीपी हमारी बॉडी में काम करता है उसको समझना जरूरी था ताकि हम इसके एक्शन को समझ पाए। तो क्योंकि यहाँ pharmacological action में एक्चुअली कहीं ना कहीं हमारी बॉडी के ऊपर कोई वैसा इफेक्ट नहीं डाल रहा है, इसका एक ही आएगा कि हमारे बीपी को लो करता है। तो उसके अलावा अंदर जाना पड़ेगा इसके pharmacological action को समझाने के लिए कहां कहां पे एक्ट कर रहा है, इसीलिए यहां पर हमें अंदर घुसना पड़ा है, ठीक है। तो ये थोड़ा याद कर लोगे। और फिर dose जैसा मैं बताता हूं हमेशा, ठीक है, dose तुम्हारी पसंद है, जो तुम याद करना चाहो, चाहे ऐसे करके या तुम्हें हम्म, ओके, हाँ, dose में भी मैंने क्या बताया था, जो फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री के ड्रग्स होंगे उनको ज़्यादा फोकस करोगे। अब ये तुम्हारा थोड़ा सा टेंशन रहेगा कि इतने, इतना ग्राम, इतना एमजी, इतना माइक्रोग्राम, ठीक है ना, क्यू आई डी दिन में चार बार, ओ डी दिन में एक बार, बी डी दिन में दो बार मैक्सिमम, है ना। स्टार्ट करेंगे सौ माइक्रोग्राम से, दिन में एक बार या दो बार, फिर मैक्सिमम तीन सौ तक जाएंगे दिन में तीन बार, ओरली या I am, ठीक है ना। तो ये इस तरीके से कुछ चीज़ें मैंने हमेशा बताता हूँ, कुछ चीज़ें सारी चीज़ें याद नहीं रही, कुछ चीज़ें मन से ही बना के लिख सकते हो। थोड़ा बहुत ड्रग का dose ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन कोशिश करना जो खास खास ड्रग्स हैं उनके पक्के याद कर लो, जो खास खास ड्रग हैं उनके पक्के से याद कर लो, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पे मैं बताऊँ तो हमारे पास आ जाएगा प्राजोसिन आ जाएगा, सोडियम नाइट्रोप्रूसाइड जी एन टी आ गया, देन तुम्हारे पास एम्लोडिपिन आ गया है, ठीक है। आगे आए, अब एक चार्ट इस तरह से, ये मैंने क्यों दे दिया यहाँ पर कि बड़ा तरीका है याद करने का, चाहो तो ऐसे याद करो और तरीका बदल लो, ठीक है। Angiotensin receptor blocker, ACE inhibitor, उसके ड्रग्स लिख करके इस तरह से उसका डेली dose और टारगेट dose कितना मैक्सिमम जा सकता है, ठीक है, और number of dose per day. तो इस तरीके से ये एक परफॉर्मा दिया मैंने, ये नहीं कहा ऐसे याद कर लो। तो ACE inhibitor, angiotensin receptor blocker, beta blocker, calcium channel blocker, ठीक है, देन तुम्हारा थायजाइड टाइप डाययूरेटिक्स। तो ये क्या है, तुम कैटेगरी वाइज याद कर रहे हो। ये मैंने क्यों बताया कि तरीके हैं, मैं ऐसे लिखता हूं, तुम लोग चाहो तो इस तरीके से चार्ट बना सकते हो, जस्ट जो तरीका तुमको बेस्ट लगता है वो फॉलो कर सकते हो, ठीक है। फिर कुछ बचा नहीं इसमें, indication contraindication ये साथ में दे दिया मेरे को, साथ में मिल गया तो मैंने साथ में दे दिया तुम लोगों को। थायजाइड वाले के indication भाई सब में क्या है ज्यादातर, भाई बीपी तो कम करना है, बीपी कम करने का मोटिव क्या होता है, मोटिव क्या है, केवल हार्ट। तो heart failure, elderly patient, systolic hypertension, diabetes में भी दे सकते हैं। contraindication गाउट में, डिसलिपिडेमिया में, सेक्सुअली एक्टिव मसल्स में, ठीक है ना। यहाँ पे क्या है, ड्रग वाइज मैंने बात कर दी। अब यहाँ पर तुम लोग क्या कर सकते हो, जैसे कि कुछ कैटेगरी वाइज चीजें ले लें अगर हम लोग, तो निकालता हूं, देखो बताता हूं मैं। अब देखो जैसे कि प्रेगनेंसी है, प्रेगनेंसी मैंने बताता हूं ना, एक प्रेगनेंसी हो गई, ठीक है, एक क्या हो गया अपने पास कॉमन, क्या क्या हो गया, प्रेगनेंसी आ गया contraindication में, देन, uh, लैक्टेशन कर लो, दूध पिलाते हैं जब मदर्स, ठीक है। उसके बाद तुम्हारे पास ये था यूरिनरी या कंजेस्टिव हार्ट फेलियर, यानी कि रीनल <coughs> जो किडनी वाला होता है, रीनल इंपेयरमेंट, ठीक है। उसके बाद तुम्हारे पास क्या आ जाएगा, प्रेगनेंसी हो गया, यूरिनरी इनकंटिनेंस या फिर वो आ गया हाइपरकैलेमिया आ गया, then gout, sexually active males, thiazide, peripheral obstructive, एक और इसके अंदर आता है हाइपर सेंसिटिविटी। तो ये जो मैं बताता हूं ना हमेशा, ये क्या है, जनरल बता रहा हूं मैं, ये क्या बताया मैंने, जनरल। तो ये चार पांच छह दो नंबर में आएगा contraindication, तो चार या पांच तुम्हें याद होने चाहिए। और ये अल्फा ब्लॉकर तुम्हें लगता है कि नहीं सबके तुम याद कर सकते हो, तो थायजाइड का कोई एक याद कर लो, गाउट, बीटा ब्लॉकर का एक याद कर लो, अस्थमा और क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज ये एक डाल सकते हो। अस्थमेटिक पेशेंट में थोड़ा सा दिक्कत करता है अस्थमा या सीओपीडी। जब अच्छा, जब किसी पर्टिकुलर ड्रग का पूछा नहीं है तो लिख दो कोई भी, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आती है। ओके, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर से खास रखना, हार्ट ब्लॉक हो रखा है और कंजेस्टिव हार्ट फेलियर हार्ट के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन हार्ट की अगर ऑलरेडी वाली कंडीशन मौजूद है तो हम इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि हार्ट ब्लॉक है या कंजेस्टिव हार्ट फेलियर है तो ऑलरेडी उसमें पंपिंग में दिक्कत कर देगा ये, तो दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको कर सकते हैं। और indication तो एक तरफ से जो मन में आए ठीक है, हार्ट फेलियर में करना ही करना है, एंजाइना में करना है हमको, ठीक है, और इंडिकेशंस में, हम्म, अच्छा बीटा ब्लॉकर्स हैं ये, देन टैकाई एरिथमियाज, कोशिश करेंगे जो हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम है उनको याद करने के लिए, ठीक है। कोरोनरी आर्टरी डिजीज, एंजाइना इसमें भी है, तो पांच छह यहां से निकाल लेंगे। बात समझ में आ रही है? तो जरूरी नहीं है कि एक एक का सबका याद रखें, उसको मैंने यहां दिखाने के लिए कहा कि अगर एक एक का करना है तो इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। सबका एकदम अलग अलग नहीं, सबको साथ रखना है। अगर सबका अलग अलग भी पढ़ना है, मान लो बीटा ब्लॉकर का अलग पढ़ना है, इसका अलग पढ़ना है, तो ये नहीं कि बीटा ब्लॉकर को अलग टॉपिक बना के चल रहे हो, इसको अलग बना के चल रहे हो, सबका साथ लेके चलना है। अगर अलग अलग भी किसी को पढ़ना चाहता है कोई तो। क्लियर है बातें, ठीक है ना। तो contraindications, इंडिकेशंस हो गए, contraindications हो गए, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आ गया, indication contraindication खत्म हो जाता है हमारे पास। यहां से तरीका बात समझ में आ गई है। नेक्स्ट अपने पास अपना ऐप के बारे में सारी बातें हैं यहाँ पर, है ना, जो कि तुम लोग बहुत अच्छे से जानते हो, ठीक है, बहुत से बच्चे इसका इस्तेमाल भी कर रहे हैं। तो देखो बिल्कुल बच्चों कॉलोजी में घबराने की जरूरत नहीं है। जो मैंने आज टॉपिक इसलिए स्टार्टिंग में डिस्कस किया था कि बच्चों को थोड़ा सा कंफ्यूजन था, तो थोड़ा सा दिमाग लगाना है। तीन तीन चीजें, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, फार्माकोथेरेपेटिक और कोलोजी, कोशिश करना है इन तीनों का जो कोई टॉपिक तीनों में कॉमन है, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री का सिलेबस सामने रखेंगे, अगर तीनों में टॉपिक कॉमन है तो उसको लेकर के साथ में पढ़ने की कोशिश करेंगे, बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट बिल्डअप हो जाएगा, उससे ज्यादा कोई क्वेश्चन बाहर भी नहीं आएगा, ठीक है ना। तो उसमें तुम्हें दो फायदे क्या मिलने वाले हैं कि एक तो तुम्हारा exit exam की तैयारी हो जाएगी, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री रिवाइज हो जाएगी, ठीक है ना। दूसरा तुम्हारा जो पेपर चल रहे हैं फाइनल एग्जाम में होंगे उसमें तो फायदा करेगा ही करेगा, ठीक है। तो पढ़ना है, रिवाइज करना है, और इसी टाइप के डाउट्स वगैरह कोई होता है तो बच्चे मुझे कॉल कर सकते हैं, कमेंट्स कर सकते हैं, ठीक है, मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। फिर बता दूं मैं, हर एक लेक्चर के नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको बड़ा इजीली डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। ये अपना ऐप्स हैं, ऐप्स के अंदर ये सारी क्लास चीजें मिलती हैं आप लोगों को, ठीक है। तो पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो, कोई प्रॉब्लम आए तो मुझे फोन कर लो। ओके, ऑल द बेस्ट।